स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। तो nuclear power corporation of India limited, जिसे हम NPCIL भी कहते हैं, एक डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंतर्गत आता है। इसमें फिर से ITI के लिए कुछ रिक्रूटमेंट, कुछ वैकेंसी आई हुई है 2022 में। ये लेटेस्ट नोटिफिकेशन है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं NPCIL में अप्रेंटिसशिप करने के लिए, आप ITI pass out हैं, तो इसमें विभिन्न ट्रेडों में आवेदन मांगे गए हैं, आप भी अप्लाई कर सकते हैं। पूरी डिटेल में देखेंगे क्या है योग्यता और कहाँ से आप देख सकते हैं। तो आप ऑफिशियल वेबसाइट जब ओपन करेंगे, इसी में आपको आना है एचआर मैनेजमेंट सेक्शन में। एचआर मैनेजमेंट सेक्शन में अपॉर्चुनिटीज़ या प्रोजेक्ट करके जो पॉलिसी जा रहा है, इस ऑप्शन पे आप जाएंगे। जैसे इसको ओपन करेंगे यहाँ पे, तो आपको यहाँ मिलेगा कैरियर ग्रोथ, प्रमोशन, डेवलपमेंट, बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। तो हम लोग जब नीचे चलेंगे और नीचे आप आएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे एक एडवर्टाइजमेंट आया हुआ है, जिसमें आप देखेंगे लास्ट डेट क्या है, 2 मार्च 2022 यहाँ पे आपको लास्ट डेट देखने को मिल जाएगी। 2 फरवरी 2022 का ये नोटिफिकेशन है। तो इस नोटिफिकेशन को हम लोग डाउनलोड कर लेते हैं, जिसमें देखिए क्या लिखा है, advertisement for engagement of trade apprentices. ठीक, नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके डिटेल में देखते हैं कैसे फॉर्म अप्लाई करना है, क्या एलिजिबिलिटी है, कहाँ पे पोस्टिंग होगी, कितनी पोस्ट है। तो नोटिफिकेशन हमने डाउनलोड कर लिया है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो आपको पसंद आती है इस चैनल की तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, और आपको किस तरह की और वीडियो चाहिए वो भी आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं, हम उस पर भी वीडियोज़ बनाने की कोशिश करेंगे। बाकी चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को, साथ में बेल आइकन भी ज़रूर हिट कीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए 2-3 का ही है, यहाँ पे भरे हुए आवेदन प्राप्त करने हेतु, यानी भरे हुए आवेदन प्राप्त करने हेतु लिखा है, इसका मतलब आपको आवेदन पत्र क्या होगा, भर के भेजना भी होगा। अब कैसे फिल करना है, इसमें थोड़ा प्रोसेस ऑनलाइन है, थोड़ा जो है ऑफलाइन है। किस पोस्ट, किस आ, लोकेशन के लिए, ध्यान दीजिए, Madras atomic power station Kalpakkam जो है, ठीक, वहाँ के लिए है, ये तमिलनाडु स्टेट के लिए। तो अगर आप भरना चाहते हैं तो आप ज़रूर भरिए इसमें फॉर्म। टोटल अगर आप पोस्ट देखेंगे 91 है, कैटेगरी के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं अलग अलग इसमें डिवाइड किया गया है। कारपेंटर ट्रेड की 2 पोस्ट है, कोपा ट्रेड की 11 पोस्ट है, ड्राफ्टमैन सिविल की 3 पोस्ट है। लगभग इसमें सारे ट्रेड कवर हैं। अगर आप नीचे ध्यान से देखेंगे ड्राफ्टमैन मैकेनिकल की भी देखिए 2 पोस्ट है, इलेक्ट्रीशियन की 14, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की 6, फिटर की 21, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक की 6, केमिकल प्लांट लेबोरेटरी असिस्टेंट की 5, मशीनिस्ट की 4, ठीक, मेसन की 3, इसी तरह आप देखेंगे प्लम्बर की 2, टर्नर की 5 और वेल्डर की टोटल 7 पोस्ट है। इसके साथ ही साथ नीचे अगर आप देखेंगे तो इसमें अलग अलग योग्यता जो है दी गई है। अब क्या करना है, ITI अगर आप कारपेंटर ट्रेड में हैं, देन आप कोपा में ITI हों, तो आप जिस भी ट्रेड में इसमें वैकेंसी उसमें अगर आप ITI पास आउट हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बात कर लेते हैं कैसे आपको अप्लाई करना है, सबसे मेन वही है। एज क्राइटेरिया की बात करें तो 16 वर्ष से कम आपकी एज नहीं होनी चाहिए, 24 वर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए।
According to category, SC category से आपको फाइव इयर्स की एंड ओबीसी कैटेगरी से थ्री इयर्स की, और अगर आप पीडब्ल्यूबीडी हैं तो आपको टेन इयर्स तक का जो एज है उसमें रिलैक्सेशन मिल जाएगा। सारी चीज़ें दो तीन दो हज़ार बाईस के अकॉर्डिंग निर्धारित होंगी, मतलब दो तीन दो हज़ार बाईस तक अगर आपके हाथ में आपका रिजल्ट है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ अगर नीचे बात करें, कुछ शारीरिक मापदंड दिया गया है। हाइट आपकी 137 सेंटीमीटर होनी चाहिए, वेट आपका 25.4 किलोग्राम, चेस्ट एंड वेट सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है। दोनों आँखों का आपका आई साइट जो है वो भी सिक्स बाई सिक्स होना चाहिए और स्थिति ना हो, ये सारी चीज़ें, कई चीज़ें हैं जो कि आपको बाद में मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट भी बनवा के ले जाना होता है। चयन प्रक्रिया क्या है, जो आईटीआई में आपको अंक मिले हैं उसी के आधार पे आपको सूचीबद्ध किया जाएगा। प्रशिक्षण की अवधि टोटल एक साल की होगी। जो आपको स्टाइपेंड मिलेगा एक साल वाले ट्रेड जो होते हैं जैसे वेल्डर, प्लम्बर, इन सबको मिलेंगे आपको टोटल सतहत्तर सौ रुपये। जो दो साल वाले ट्रेड हैं जैसे टर्नर हो गया, इलेक्ट्रीशियन, फिटर, इनको आठ हज़ार आठ सौ पचास पचपन रुपये स्टाइपेंड दिया जाएगा। आवेदन कैसे करना, थोड़ी सी इसमें नोटिफिकेशन मिस्टेक है। Apprenticeship India dot G O V dot in पर आपको पहले रजिस्ट्रेशन करना, अगर आपने नहीं किया तो ज़रूर कीजिए। अप्रेंटिसशिप इंडिया पे रजिस्ट्रेशन करना है, वहाँ जो अप्रेंटिसशिप मिलेगा वहीं पे आप ओपनिंग में जाके आपको क्या करना है, ये संख्या जो है डाल के, या आप वहाँ पे एन पी सी I L भी डाल सकते हैं। वो डालने के बाद आपको क्या करना है, वहाँ पे जाके अपने ट्रेड के सापेक्ष अप्लाई कर देना है। अप्लाई कर लेने के बाद आपको जो रजिस्ट्रेशन नंबर आपका रहेगा उसको आपको नोट डाउन कर लेना। उसके बाद इसी नोटिफिकेशन में आप देखेंगे सबसे नीचे जो है एप्लीकेशन फॉर्मेट है, एक एप्लीकेशन फॉर्म है जिसे कह सकते हैं, उसे आपको क्या करना है, कंप्लीटली भर लेना है। ठीक, भरने के यहाँ देखिए क्लियरली लिखा है ना, विज्ञापन में दिए गए प्रोफार्मा में ए फोर आकार कागज पर अधिमानतः टंकित करके आवेदन को प्रस्तुत करना। ध्यान दीजिए क्या लिखा है, the application should be submitted in the proforma given in the advertisement preferably type written. आपको क्या करना है, उसको टाइप करवाना है। ध्यान दीजिए, पेन से आप मत भरिएगा, ए फोर साइज पेपर पे क्या करना है, उसे टाइप करवाना है। एंड जो आउटर कवर जिस लिफाफे में आप भेजेंगे उसमें ऊपर आप क्या लिख देंगे, application for engagement of trade apprentice against notice number एक upon M A P S H R M T A X V one I upon two thousand twenty two, ये लिख देना है। उस एप्लीकेशन के साथ आपको ये सारी चीज़ें अटैच करनी है। अपनी योग्यता जो टेंथ ट्वेल्थ या एट्थ है उसकी मार्कशीट सर्टिफिकेट, आईटीआई का प्रमाण पत्र और मार्कशीट, अन्य अर्हता अगर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो दो आपको यहाँ पे करेक्टर सर्टिफिकेट भी देने हैं गैजेटेड ऑफिसर से बनवा के। अनुसूचित जाति जनजाति का अगर आपका सर्टिफिकेट है तो वो, या अन्य पिछड़ी जाति का है तो, आर्थिक रूप से कमजोर यानी ई डब्ल्यू एस है तो वो सर्टिफिकेट। और एक और चीज़ आपको देनी यहाँ पे, सर्टिफिकेट आप ओनली फॉर ट्रांस, सिर्फ ट्रांसजेंडर के लिए है अगर आप हैं तो, अदरवाइज़ आधार कार्ड की आपको कॉपी देनी है और दो फोटो, ठीक, हाल ही का पासपोर्ट आकार का फ़ोटो एक चिपकाना भी है, साथ में आप एक भेज भी सकते हैं। ध्यान दीजिए इसके बाद क्या करना है, इन सभी दस्तावेजों के साथ साथ आवेदन पत्र पे भी फ़ोटो लगा के इस पते पे आपको क्या करना है, उसको सेंड कर देना है दो मार्च के पहले पहले। ये है पूरा एड्रेस। डिप्टी, चाहे आप हिंदी में लिखिए चाहे इंग्लिश में, किसी एक में ही लिखिएगा। Deputy manager H R M, H R M section, N P C I L.
ठीक है, Madras atomic power station Kalpakkam, ठीक, इस तरह से आपको चेंगलापट्टू डिस्ट्रिक्ट एंड तमिलनाडु, इस पे आपको दो तीन दो हज़ार बाईस से पहले पहले क्या करना है, पहुंचा देना है, पहुंच जाना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप इस दिन भेज रहे हो। तो इस यहाँ नीचे अगर फॉर्मेट देख लें फॉर्म का, तो ये है आपका फॉर्म का फॉर्मेट, जिसे आपको क्या करना है, टाइप करवाना है। इस फॉर्म का प्रिंट आउट लीजिए या इसको आप क्या करना है, इस पर आपको टाइप करवाना है। अगर आप टाइप करवा लेते हैं तो ज़्यादा बेटर है, ठीक है। यहाँ पे साफ अक्षरों में नाम, देन यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन आपने किया apprenticeship India dot G O V dot in पे, उस रजिस्ट्रेशन नंबर को यहाँ पे आपको लिखना है। इसके साथ ही साथ पूरा ये कंप्लीट फॉर्म भरने के बाद, जैसे आप ऑनलाइन में भरते हैं उसी तरह इसको ऑफलाइन में कंप्लीट आपको इसको फिल करने के बाद नीचे आपको एक मिलेगा सिग्नेचर का कॉलम, इसको आप प्रिंट आउट निकाल के फिर क्या करेंगे, सिग्नेचर कर लेंगे। यहाँ पे जो भी आपका सिग्नेचर वो करने के बाद डेट एंड प्लेस डालेंगे और यहाँ पे एक जांच सूची है, इसको टिक करते हुए जो जो आप इसमें लगाएं उस पर यस या नो पे आप टिक करते हुए इसको भी उसके साथ क्या करेंगे, अटैच कर देंगे। इससे क्या होता है, कोई डॉक्यूमेंट आपका छूटता नहीं, क्योंकि अगर डॉक्यूमेंट छूट जाता है तो आपका वहाँ पर फॉर्म जो है ऑटोमेटिक रिजेक्ट कर दिया जाता है। यहाँ फिर आपको साइन करना है, यहाँ नाम और स्थान जो भी भरना है वो भरना है। एंड करेक्टर सर्टिफिकेट का ये फॉर्मेट है, इसकी दो कॉपी आपको निकलवानी है, ठीक। यहाँ पे देखिए दोनों फॉर्मेट है, दो कॉपी निकलवा के इसे आपको एक गेस्टेड ऑफिसर से प्रमाणित करवा लेना है। एक तो आप अपने आईटीआई प्रिंसिपल से ही बनवा सकते हैं अगर नोडल आईटीआई है तो। दूसरा आप क्या कर सकते हैं, कोई भी आपके यहाँ डॉक्टर हो या कोई भी गेस्टेड ऑफिसर हो, इंटर कॉलेज के कोई प्रिंसिपल हो, उनसे आप इसको सत्यापित करवा के भिजवा सकते हैं, ठीक है। ये है पुलिस वेरिफिकेशन, जिसको कि आपको प्रशिक्षण प्रारंभ होने से पहले जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तब आपको इसको भी वहाँ पे प्रस्तुत करना होगा। तो यही था नोटिफिकेशन। उम्मीद करते हैं पूरी जानकारी आपको समझ में आई होगी। अगर आप करना चाहते हैं NPCIL से अप्रेंटिसशिप, आप अभी तक कहीं से नहीं किए हैं तो आप इसमें कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा लोकेशन जो है, अगर आप यहाँ से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए आसानी होगी, क्योंकि इसमें एक चीज़ और लिखा हुआ है कि जो नियरेस्ट होंगे उनको, जो इसी स्टेट के होंगे उनको पहले प्रेफरेंस दिया जाएगा। तो अगर आप तमिलनाडु से ही बिलोंग करते हैं तो आई थिंक आपके लिए आसान होगा थोड़ा। अगर आप कहीं बाहर से बिलोंग करते हैं तो आप और भी अप्रेंटिसशिप आई हुई है, चैनल पे आप देखेंगे तो लेटेस्ट हमने बहुत सारी नोटिफिकेशन डाली हुई है, उसमें आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। Thank you very much.